खाट में पड़ा इंसान भी तंदुरुस्त हो जाएगा। ब्लॉक नसों सहित बत्तीस तरह की बीमारियों को बिल्कुल जड़ से खत्म करता है यह चमत्कारी घरेलू नुस्खा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा जो दोस्तों आपके शरीर की सिर से लेकर पैर तक की सभी ब्लॉक नसों को सिर्फ पाँच दिन में ही खोल कर रख देगा। बंद नसों का ये एक कारगर इलाज है और इसके साथ ही आपके शरीर की बत्तीस बड़ी बड़ी बीमारियों का इलाज करेगा। इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर की फालतू चर्बी पिघल जाएगी, आपके शरीर का मोटापा छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा, आपकी डायबिटीज की बीमारी कंट्रोल में आ जाएगी, आप इस डायबिटीज की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से बचे रहेंगे, आपकी आंखों की रोशनी बढ़ना शुरू हो जाएगी, पेट के सब रोगों का इलाज है, आपके शरीर के खून को साफ करने का काम करेगा, आपके शरीर की हृदय की कार्यक्षमता को बढ़ाएगा, हार्ट ब्लॉकेज को दूर करेगा, कोलेस्ट्रॉल जैसी बीमारियों को दूर करेगा, आपके दांतों को और हड्डियों को मजबूत बनाएगा। चाहे आपके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द रहता हो, गठिया का दर्द या पुराने से पुराना कोई भी जिद्दी घुटनों का रोग हो, उसको भी ये नुस्खा दूर करेगा। और यदि आपके घुटनों में लुब्रिकेंट की समस्या है, ग्रीस की समस्या है, तो उसको भी ये सही करेगा। आपके दिमाग को मजबूत करेगा, चेहरे पर नया ग्लो लाएगा, चेहरे की झुर्रियों को दूर करेगा, आपके शरीर में खून की कमी दूर होगी, नया खून बनेगा। यदि आपने भूतकाल में कोई भी इंग्लिश दवाइयाँ, अंग्रेजी दवाइयाँ ली थी और उनका आपके शरीर पर साइड इफेक्ट है, तो दोस्तों उसको भी ये दूर करेगा। इतना चमत्कारी और इतना कारगर नुस्खा है ये। और दोस्तों इस नुस्खे को बनाने में भी आपको महज पाँच मिनट लगेंगे। पाँच मिनट का ये नुस्खा आपके पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना देगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको महज तीन सामग्री की आवश्यकता है। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि वो सामग्री कौन-कौन सी है। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए जो आपको सबसे पहली मुख्य सामग्री चाहिए वह है दोस्तों Methi दाना। और Methi दाना लेना है आपने ढाई सौ ग्राम। दोस्तों Methi दाना हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज करता है, चाहे कैल्शियम की कमी को दूर करना हो, हड्डियों को मजबूत बनाना हो, डायबिटीज जैसी बीमारी को कंट्रोल करना हो या अपने शरीर की बड़ी से बड़ी बीमारियों का इलाज करना हो, इन सब में Methi दाना बहुत अधिक कारगर है। और जो दूसरी इसके लिए सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए अजवाइन, और अजवाइन लेनी है आपने 100 ग्राम। दोस्तों, अजवाइन मोटापे को कम करना हो या पाचन को मजबूत करना हो, पेट के रोगों से छुटकारा पाना हो या चेहरे पर नया ग्लो लाना हो, पेट की गर्मी को दूर करना हो, इन सब बीमारियों में अजवाइन एक चमत्कारी औषधि है। तीसरी जो इसके लिए सामग्री आपको चाहिए दोस्तों वह चाहिए काला जीरा। काली जीरी के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये चाहिए आपको 50 ग्राम। ये तीनों सामग्री आपको किसी भी पंसारी की शॉप से मिल जाएंगी या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों, काली जीरी मोटापे को कंट्रोल करने का काम करते हैं। इसके अलावा भी काली जीरी के बहुत सारे फायदे हैं हमारे शरीर को निरोगी बनाने के लिए। दोस्तों, आपने इन सब सामग्री को इसी रेशो में लेना है। यदि आप इससे कम लेना चाहें तो जैसे आप काली जीरी एक चम्मच लेंगे तो अजवाइन आपको दो चम्मच लेनी है, और यदि काली जीरी आप एक चम्मच लेंगे तो Methi दाना आपको पाँच चम्मच लेना है। एक, दो और पाँच के अनुपात में आपको लेनी है ये नुस्खा बनाने के लिए। दोस्तों, इन तीनों सामग्री को लेकर आपने हल्का हल्का सा सेक लेना है और सेकने के बाद किसी ग्राइंडर में डालकर इसका पाउडर बना लेना है। और दोस्तों, ये हो गया आपका नुस्खा रेडी। आपके शरीर को निरोगी बनाने के लिए, आपके शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने के लिए, आपके शरीर को सभी तरह की बीमारियों से बचाने के लिए। अब जानते हैं कि आपने इस नुस्खे को लेना कैसे है, क्योंकि दोस्तों इस नुस्खे को लेने का जो मेथड है उसका आपने जरूर पालन करना है। दोस्तों, इस चूर्ण को आपने रात को सोते समय एक चम्मच की मात्रा में लेना है, एक गिलास गुनगुने पानी के साथ। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपने इस नुस्खे को गुनगुने पानी के साथ ही लेना है। यदि आप ऐसा करेंगे तो ये चूर्ण आपके पूरे शरीर की गंदगी को साफ कर देगा और आपके शरीर को निरोगी बना देगा। आपने इस चूर्ण को लेने में एक बात का ध्यान रखना है कि इस चूर्ण को, इस औषधि को लेने के बाद आपने कोई और अन्य सामग्री नहीं खानी है, कोई भी खाने या पीने की चीज़ नहीं लेनी है। आप सिर्फ पानी का सेवन कर सकते हैं, वो भी आधे घंटे के बाद। दोस्तों, यदि आप हमारे द्वारा बताई गई विधि से इस नुस्खे को लेंगे तो आपको चमत्कारी रिजल्ट देखने के मिलेंगे। आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा, आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज हो जाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।